Hello students, welcome to my channel. आज हम लोग एक quick revision part session हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। Class 10 का जो चैप्टर है Electricity, इस चैप्टर को हम लोग विद इन 15 मिनट हम लोग खत्म करने वाले हैं। एक quick revision हम लोग देंगे ताकि जो बोर्ड कैंडिडेट है वो अपना जो रेगुलर बेसिस पे जो रिवीजन होता है वो देने के बाद आ, एक quick revision, एक क्विक रिकैप कर सकते हैं। Okay, so next 15 minute will be very vital for you because ये पूरा चैप्टर का एक क्विक रिव्यू हम लोग आपके सामने दिखाने वाले हैं। Okay, so I hope this will be very beneficial for you. कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को भी हम लोग मार्क करेंगे। होपफुली आप लोग को अच्छा ही होगा। Okay, so let's begin, let's start. Electric potential, current electricity chapter में फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग जो टॉपिक बेसिकली एनसीईआरटी बेसिस पे अगर हम लोग जाएँगे तो यहाँ पे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल आप लोगों को देखने को मिलेगा कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या है। Electric potential of a point in electric field is defined as, this is the definition part, defined as work to be done to move a unit positive charge from infinity to a certain point. ठीक है, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे uh, लाने के लिए जितना वर्क करना पड़ता है, ओके, उसको हम लोग बोलेंगे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। ठीक है, सो यहाँ पे एक फॉर्मूला मिलता है V equal to work done divided by charge. ठीक है, Q क्या है? Q is charge, हम लोग को ऑलरेडी पता है। ओके, सो पोटेंशियल डिफरेंस क्या है, यानी कि देखो एक पॉइंट पे है सपोज एक चार्ज है, प्लस Q चार्ज है, और एक चार्ज है सपोज इंफिनिटी पे है। कहाँ पे है ये? इंफिनिटी पे। तो उस इंफिनिटी से सपोज इस पॉइंट पे एक चार्ज को, पॉजिटिव चार्ज को लाने में जितना वर्क करना पड़ता है, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे? पोटेंशियल, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। और पोटेंशियल डिफरेंस क्या है? थोड़ा डिफरेंस है इन दोनों में। ठीक है, पोटेंशियल डिफरेंस क्या है? पोटेंशियल डिफरेंस है, देखो अगर सपोज एक चार्ज तो यहाँ पे है ऑलरेडी, ओके, और एक चार्ज सपोज यहाँ पे है, ठीक है, ध्यान से देखना, बहुत ईजी है, ए पॉइंट पे है, तो मैं इस चार्ज को ए पॉइंट से यहाँ पे लाने के लिए, ये कौन सा पॉइंट है? बी पॉइंट, जितना वर्क करना पड़ेगा, यानी कि from move from one point to another point. ठीक है, देखो the potential difference between two separate points is defined as the work done to move a unit positive charge from one point to another point. ठीक है, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में लाने के लिए, इसलिए हम लोग डिफरेंस लिखते हैं। और जब पोटेंशियल हो जाएगा वो हो जाएगा infinity to a certain point, बस इतनी डिफरेंस है। V is equal to W by Q, unit क्या है V का? वोल्ट, हम लोग को पता है। V is equal to 1 joule per coulomb, because इसका है जूल वर्क डन का और चार्ज का है कूलम, तो जूल पर कूलम। ओके, सो ये है इलेक्ट्रिक सर्किट। आप लोग देख सकते हैं कि ये एक इलेक्ट्रोलाइट है, ओके, इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन जो बोलते हैं, तो electrolytic solution can conduct electricity.
सो देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है द बल्ब विल ग्लो और magnetic needle will show deflection. ये वाला पार्ट एक्चुअली हम लोग मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट जो नेक्स्ट चैप्टर है उसमें हम लोग देखने वाले थे। तो फिर भी यहाँ पे लिखे हैं देखिए कि magnetic needle will show deflection if liquid in a beaker is good conductor. अगर लिक्विड इन ए कंडक्टर जो है, अगर ये गुड कंडक्टर है तो ये यहाँ से electricity फ्लो करेगा, okay, and as a result ये बल्ब ग्लो करेगा, ओके, अगर ये गुड कंडक्टर है तो। क्लियर? तो गुड कंडक्टर देखो यहाँ पे और एक चीज यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, इससे पहले मैं बता रहा हूं कि greater the deflection of the needle, needle का डिफ्लेक्शन जितना होगा उतना ही ब्राइटर ये लाइट ग्लो करेगा। क्यों? क्योंकि डिफ्लेक्शन ज्यादा मतलब क्या, करंट ज्यादा फ्लो हो रहा है, और करंट ज्यादा फ्लो हो रहा है मतलब मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा हो रहा है यानी कि क्या, बल्ब ग्लो करेगा बेटर तरीके से। ओके, इसका मतलब है कि उतना ही बेटर कंडक्टिविटी है लिक्विड का, ठीक है, जो लिक्विड हमने यहाँ पे लिए थे। सो गुड कंडक्टर में ये लिक्विड, ये जो लिक्विड हमने यहाँ पे आ, डाला है वो लिक्विड क्या क्या हो सकता है, लेमन जूस हो सकता है, विनेगर हो सकता है, acid solution, all acid are what, good conductor, basic solution also, salty water, NaCl। But poor conductor क्या क्या है, यहाँ पे एमसीक्यू यहाँ से आ सकते हैं कि कुछ क्वेश्चंस एमसीक्यू में रखेंगे कि बोलेगा कि which one of the following are good conductor, ठीक है। तो थोड़ा देख लो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट नेम्स, ठीक है, मार्क किया मैंने, fine. So conducting liquids are also known as electrolytes, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, electrolytes, fine. Next, the electric current passes through a conducting liquid, जिसको हम लोग इलेक्ट्रोलाइट बोलते हैं, कॉज केमिकल रिएक्शन, जिसको हम लोग बोलते हैं व्हाट, इलेक्ट्रोलाइसिस। इलेक्ट्रोलाइसिस यानी कि जो केमिकल रिएक्शन होता है, जैसे कि NaCl अगर हम लोग वाटर के साथ रिएक्ट करवाएंगे तो क्या हो जाएगा, Na plus Cl minus, दोनों डिसोसिएट हो जाएगा, यानी कि दो आयंस मिलेगा, कैटायन एंड एनायन, जो ऑलरेडी हम लोग एसिड बेस चैप्टर में पढ़ चुके हैं। Okay, now the important part, Ohm's law, very very important. यहाँ से ग्राफ भी आ सकते हैं आप लोगों के लिए। Ohm's Law क्या है, अंडर कांस्टेंट फिजिकल कंडीशन। ये मैक्सिमम स्टूडेंट ये गलत करता है, गलती करता है यहाँ पे, ठीक है, तो ध्यान से देखना क्या बोला है यहाँ पे, अंडर कांस्टेंट फिजिकल कंडीशन। कौन कौन से फिजिकल कंडीशन कांस्टेंट रहना पड़ेगा, टेम्परेचर, प्रेशर, ये दोनों चीज कांस्टेंट रहना पड़ेगा, ठीक है। The current flowing through the conductor is directly proportional to potential difference, यानी कि आई प्रोपोर्शनल टू वी, याद रखना है, ठीक है। अंडर फिजिकल कंडीशन, ये पार्ट बहुत सारे स्टूडेंट मिस करते हैं, ठीक है, ये वाला पार्ट।
देखो ये लाइन मिस नहीं करना चाहिए, ठीक है, V proportional to I, fine, okay. So V proportional to I, already we know that V equal to I R. R क्या है? Resistance, हम लोग को पता है, जिसका यूनिट है ओम। तो इस तरीके का ग्राफ आप लोग को देखने को मिलेगा, V versus I, ऑलवेज क्या होगा? स्ट्रेट लाइन, ठीक है, straight line because V proportional to I है, तो स्ट्रेट लाइन आप लोग को देखने को मिलेगा, राइट। तो स्लोप क्या बताता है देखो, what does, uh, slope represent, question आ सकते हैं कि slope of VI graph represent resistance, ठीक है, Resistance हम लोग को देता है क्या? स्लोप, स्लोप देता है हम लोग को Resistance, याद रखना है, थोड़ा दिमाग में रखो, एमसीक्यू यहाँ से ही आने वाला है, ठीक है। Ohmic resistor, ohmic resistor, ohmic resistor क्या है? जो Ohms Law फॉलो करता है उसको हम लोग बोलते हैं ओहमिक, जो Ohms Law फॉलो नहीं करता है उसको non ohmic, simple, ohmic, non ohmic, ohmic, ठीक है। तो conductor which follows Ohm's law at constant temperature, इसको ओहमिक रेजिस्टर। जैसे कि ऑल मेटेलिक कंडक्टर्स है, कॉपर, एल्यूमिनियम, सिल्वर, वो सब क्या करता है? V प्रोपोर्शनल टू I रहता है यहाँ पे। सॉल्यूशन जैसे कि कॉपर सल्फेट, ठीक है, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड, हाँ, तो ये सब क्या है? ये सब ओहमिक रेजिस्टर्स है, ठीक है। करंट बढ़ने के साथ साथ पोटेंशियल डिफरेंस भी बढ़ेगा। वेयर नॉन ओहमिक यानी कि वहां पे Ohm's Law फॉलो नहीं करता है, जैसे कि LED, solar cell, junction diode, transistor, filament bulb, याद रखना है फिलामेंट बल्ब यहाँ पे नहीं करता है। क्यों होता है? क्योंकि फिलामेंट बल्ब जब तुम, अ, ग्लो करेगा फिलामेंट बल्ब, तो क्या होता है, ग्लो करने के साथ साथ इसका टेम्परेचर इंक्रीज होता है। तो यहाँ पे याद था ना कि अंडर कांस्टेंट टेम्परेचर, टेम्परेचर यहाँ पे क्या रहना पड़ेगा? कांस्टेंट। तो वहां पे क्या कांस्टेंट टेम्परेचर होता है? नहीं होता है। फिलामेंट बल्ब पे टेम्परेचर बहुत गर्म हो जाता है बल्ब, तो एज ए रिजल्ट ये नॉन ओहमिक कंडक्टर में आएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है इस बार के लिए। क्वेश्चन में पूछेगा कि इस फिलामेंट बल्ब ओहमिक और नॉन ओहमिक, ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये, याद रखना है। Okay, next, potential difference which is measured is the cause of current. Yes, हम लोग तो पता है पोटेंशियल डिफरेंस एक्चुअली कहाँ से आता है, करंट से। मतलब अगर दो पॉइंट में पोटेंशियल डिफरेंस रहता है वी ए वी बी, तभी इन दोनों पॉइंट में करंट फ्लो होगा, ठीक है। In conductor flow of electrons constitute the current. Flow of electron पता है, और ये डायरेक्शन ऑपोजिट होता है, ठीक है, ऑपोजिट डायरेक्शन।
इलेक्ट्रॉन का फ्लो और करंट का फ्लो दोनों अपोजिट डायरेक्शन में होता है। In the circuit current flow from the positive terminal of a battery to negative terminal, always positive to negative जाता है। देखो ये वाला है पॉजिटिव, यानी कि इस तरीके से अगर हम लोग एक सेल को रिप्रेजेंट करेंगे, बड़ा वाला जो लाइन है वो पॉजिटिव रिप्रेजेंट करता है और नेगेटिव वाला छोटा वाला, यानी कि यहाँ पे लो पोटेंशियल हाई पोटेंशियल, ठीक है, ये वाला पार्ट क्या है, हाई पोटेंशियल, ठीक है, हाई पोटेंशियल, और वो वाला नेगेटिव वाला लो पोटेंशियल। ये बोला है negative terminal is said to be lower potential, positive said to be higher potential, ठीक है। तो ये सब चीज याद रखना है। See, when a battery is not connected to any circuit, ये एक्चुअली पार्ट मैंने एक्स्ट्रा लिखा है यहाँ पे, आ, थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा यहाँ पे लिखा हूँ मैंने। When battery is not connected to any circuit the potential difference, यानी कि सपोज एक तुम्हारे पास बैटरी है, सपोज एक पेंसिल बैटरी होता है ना, इसका इसका सपोज यहाँ पे लिखा हुआ है 1.5 वी, इसका मतलब क्या है, ये क्या है, ये कौन सा वैल्यू है, दिस इज एक्चुअली EMF, EMF जिसका नाम है इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, ठीक है, दिस इज ईएमएफ एक्चुअली। यानी कि जो टोटल वोल्ट होगा दिस इज ईएमएफ, ये सबसे ज्यादा मतलब टोटल, इसके अंदर इतना वोल्ट टोटल है इन दोनों। अभी देखो अगर मैं इसको एक सर्किट में कनेक्ट करता हूं, सपोज ये Resistance, तब क्या होगा, ये धीरे धीरे कम होता जाएगा, टाइम के साथ साथ ये कम होता जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसका जो बैटरी का जो इंटरनल Resistance है वो बढ़ता जाएगा, तो एज ए रिजल्ट ये वैल्यू कम होता जाएगा। बट ईएमएफ जो है ओरिजिनल जो वैल्यू था वो कांस्टेंट होता है, कांस्टेंट ही रहेगा। वेयरएज वी जो है, हम लोग वी जो निकालते हैं पोटेंशियल डिफरेंस, वो कम होता जाएगा टाइम के साथ, ठीक है। ये एक डिफरेंस है, छोटा सा डिफरेंस है। Resistance पता है ऑलरेडी, टेम्परेचर के साथ Resistance वेरी करता है। कंडक्टर में क्या होता है Resistance, Resistance कंडक्टर में Resistance देखो क्या होता है, सिंपल सा बता देता हूँ, क्वेश्चन आ सकते हैं। सपोज ये कंडक्टर है तो टेम्परेचर जब भी बढ़ेगा, कोलिशन क्या होगा, इलेक्ट्रॉन के बीच बढ़ जाएगा, यानी कि वो जा नहीं पाएगा ना, तो Resistance बढ़ जाएगा। टेम्परेचर बढ़ने के साथ साथ याद रखना है, ठीक है, Resistance भी बढ़ जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ओके, यहां से एमसीक्यू आ सकते हैं। Resistance in series very important. Series में क्या होता है, अगर बहुत सारा Resistance कनेक्टेड है तो टोटल Resistance जो है इक्विवेलेंट Resistance इस तरीके से दिया जाता है, R one plus R two, simple addition हम लोग करते हैं, ठीक है। और पैरेलल में, पैरेलल में हम लोग करते हैं, यहाँ पे देख सकते हो, one by R P, one by one by R one plus one by R two plus one by R three plus one by R one. इसको अगर हम लोग ठीक तरीके से लिखेंगे, one by R P is equal to one by R one, ठीक है, plus one by R two plus इस तरीके से चलता रहेगा। So this is the ultimate ठीक है, total resistance. Next part, Joule's heating law. ये क्या बोलते हैं, ये डायरेक्टली बोलते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है एक्चुअली, क्वेश्चन आ सकते हैं यहाँ से, ठीक है, बहुत बार पूछे गए CBSE बोर्ड में, तुम प्रीवियस ईयर, अ, क्वेश्चन पेपर उठा के ले लो, ठीक है। तो ज़्यादा पार्ट नहीं है, हम लोग पंद्रह मिनट के अंदर ही, जैसे कि मैंने बताया था, खत्म करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। सो ये क्या होगा, H proportional to I square, याद रखना है करंट का स्क्वायर, ठीक है, स्क्वायर ऑफ करंट, H यानी कि heat proportional to R resistance, heat proportional to time, जितना टाइम हम लोग करंट फ्लो कराएँगे उतना ही ज़्यादा हीट होगा। तो ultimately H equal to I square R T, ये बन जाएगा अल्टीमेट फॉर्मूला, ठीक है, याद रखना। Electric energy V equal to I T, just इसमें थोड़ा मेरा, अ, दूसरा वीडियो भी देख लो ये चैप्टर का डिटेल में, तो आप लोग को पूरा का पूरा ये फॉर्मूला समझ में आ जाएगा, मैंने सिंपल वे में समझा के दिया, ठीक है। वी आई टी भी एक फॉर्मूला है। सो इसका एप्लीकेशन क्या है हीटिंग लॉ का, इलेक्ट्रिक आयरन, ठीक है, टोस्टर में यूज करते हैं, पाव भाजी करने के लिए, fused wire bulb, fused wire में और बल्ब में। फ्यूज्ड वायर में एक चीज याद रखना है कि जो फ्यूज वायर होता है उसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत लो रहता है, ताकि जब भी ज्यादा करंट फ्लो हो ना वो मेल्ट हो जाए और कनेक्शन टूट जाए और हमारा डिवाइस जो है सेफ रहे, इसीलिए सेफ्टी के लिए हम लोग यूज करते हैं। Next, electric power. Electric power means work done by time, work done by time, simple, या फिर और एनर्जी बाय टाइम, ठीक है। देखो it is defined as rate of consumption of energy, rate मतलब डिवाइड बाय टाइम और simply rate of doing work. So अगर हमें पता है कि एनर्जी का फॉर्मूला क्या है, आई स्क्वायर आर टी, मैंने अभी देखा था, R T divided by T, तो टी टी कैंसिल हो जाएगा, आई स्क्वायर आर, वो देखो आई स्क्वायर आर. तो इसी तरीके से वी स्क्वायर बाई आर, इसी तरीके से वी आई, तीन फॉर्मूला तुम लोग को मिल जाएगा, याद कर लो, यहाँ से न्यूमेरिकल्स क्वेश्चन पूछे जाएँगे, ठीक है। एसआई यूनिट क्या है, वाट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एमसीक्यू आ सकते हैं। किलो वाट आवर क्या है, this is the commercial unit, याद रखना है। कमर्शियल यूनिट यानी कि अगर एक बल्ब उठा लो उसमें देखो कि इतना किलो वाट आवर लिखा रहेगा, ठीक है, ये पावर है, ओके, किलो वाट आवर याद रखना। सॉरी, किलो वाट आवर क्या है, वो एनर्जी है, उतना एनर्जी कंज्यूम करेगा, ठीक है, ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी। ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी का ऐसा यूनिट है किलो वाट आवर, याद रखना, ठीक है। तो one kilo watt hour is equal to one unit, और जिसको हम लोग बोलते हैं इतना जूल, कितना, three point six into ten to power six, ठीक है। Work done equal to V into, देखो वर्क, वर्क मतलब ये वाट है, वाट यानी कि पावर, डब्ल्यू मतलब वाट, ठीक है, is equal to V into I. तो यही है, वी देखो वोल्ट, आई मतलब एम्पेयर, ठीक है। सिंपल फॉर्मूला से ये सब आया है, तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं। सो, यहाँ से हम लोगों ने एक quick revision पार्ट हम लोगों ने पढ़ लिया है पूरा Electricity Chapter का। सो, ये वीडियो डेफिनेटली आप लोग को हेल्प करेगा। ओके, um, तो आप लोग को क्या करना है कि इस वीडियो, अ, अगर आप लोग को रियली हेल्पफुल लगा है तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं, एंड, uh, कोई अगर सजेशन रहता है कि या फिर डाउट रहता है तो आप लोग डेफिनेटली कमेंट कर सकते हो। और कुछ डिफरेंट डिफरेंट चैप्टर्स के ऊपर या फिर टॉपिक के ऊपर कुछ वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट जरूर करिए, ठीक है। I will try to give, uh, video as soon as possible after your reply. Uh, so thank you very much and all the best for your board exam.